हालो फेंस बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे colapell defense कोश्चिंज और यह लटेस्ट पैटिंट एक State कोश्चंस है और इस तरह केको चुस्चंस घ्रफप सभी इसमेश्च पूछे जा रहे हैं मैंने मैंने अब st इस लीएल कोंटिए पेपर हुआ था पंद्रह 12-2018 तो काफी री रीसेंट ये कुस्चंस है और ये ग्साम के कुस्चंस हैं तो आपको एक आइडिया हो सकता है कि किस तरीके कोंटिद सम्म्में आप से पूछे जा सकते हैं तो चलिए देखते हैं इन कोंटिवा देखे ये questions हैं लेकिन इस तरह के questions हाला कि ये clerical exam के questions हैं लेकिन bank pew exam में भी इस तरह के questions पूछे जा सकते हैं लेकिन उसमें जो level होगा questions का वो थोड़ा सा high होगा उसमें जैसे यहाँ पर ये sentences दिये हैं ये दो या तीन lines के होंगे जदा complicated होंगे लेकिन इस तरह के questions bank pew exams में भी पूछे जा सकते हैं तो ये column based question है और इस तरह के questions में आपको क्या करना है देखे यहाँ पर आप एक table देख सकते हैं और इसमें column 1 और column 2 यह दो column है और यहाँ पर तीन sentences लिखे हैं और यहाँ पर तीन sentences लिखे हैं और इन sentences को mix and match आपको करना है और mix and match करके जो correct combination आपका बन रहा है उसके according पर आपका answer बनेगा अब जो combination आपका बनेगा वो grammatically भी correct होना चाहिए और उसका context भी सही होना चाहिए ठीक है यह दौनों ही चाहिए आपको देखन मिक्सर में लिखा हुआ है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि A B और C ठीक है यह तीन sentences दिए दिये हुए है या sentence या phrases बोल सकते हैं आप और यहां दिये गए हैं D E और F तो इनको mix and match करना है आपको ठीक है अब यहां से पढ़ते हैं there is emerging international recognition देखिए इसका क्या मतलब है कि emerging म की बन रही है इस बात की एक पहचान बन रही है अब किस बात की एक पहचान बन रही है यानि इस sentence के आगे आप नाउन equivalent कुछ भी रह सकते हैं क्योंकि जब हम किसी पॉइंट की बात करते हैं किसी action की बात करते हैं तो इसको हम नाउन से इंडिकेर करते हैं तो इसके आगे क सोबकже मुझत है तो आंड है यहां से झूड़ेगा नहीं तो यहां से जुड़ु सकता है किया कि यहां से हमने यह सुरू किया है यह यानि यह that है effective climate action में तो यह दोनों सेंटेंस जो है यानि ए और एफ यह ग्रेमेटिकली भी सही है जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहां पर यहां पर आपका सब्सक्राइब और यहां पर यहां पर यहां पर दिया भी है लेकिन दूसरे combinations हमें देखना होंगे it can serve as the driving force to restore hope अब देखिए यहां पर it can serve as the driving force यह चीज एक driving force की तरह काम कर सकती है किसलिए to restore hope जिससे उम्मीद बापस आए and create societies देखिए restore hope एक अलग चीज़ है create societies एक अलग चीज़ है तो इसका context नहीं बन रहा है हाला कि यह sentence यहां पर जोड़ सकता है लेकिन बी और डी का combination नहीं बन रहा है बी और डी का option भी नीचे नहीं दिया गया है ठीक है इसको हम पढ़ते हैं the earnest determination distilled in these words is the spirit we all need the earnest determination distilled in these words मतलब इन शब्दों के अंदर जो determination है the earnest determination distilled in these words is the spirit we all need we all need to इसके आगे एक two phrase जुड़ना चाहिए लेकिन two phrase यहां पर नहीं है अब देखे यह मैं कैसे बता पा रहा हूँ कि इसके आगे यह चीज़ जुड़नी चाहिए इसके आगे जैसे मैंने बताया कि यहां पर एक two phrase जुड़ सकता है यहां पर मैंने बताया कि noun equivalent कुछ भी आ सकता है यह सारी चीज़ आती है regular reading से यदि आप regular reading करते हैं तो इस तरह के questions को बहुत आसानी से आप correctly कर सकते हैं क्योंकि उसमें क्या है कि आप में एक sense create हो जाता है कि किस word के साथ logically कौन सा word आना चाहिए तो यहां पर A और F A और F का एक logical combination बन रहा है बाकी synthesis का logical combination नहीं बन रहा है तो यहां पर आपका answer होगा third जिसमें A और F दिया है ठीक है इस तरीके से इन questions को आपको करना है अब हम second question देखते हैं over time there are changes chances, during some time there are changes, grouping changes की हम बात करारे है कि बदलाब आते है predis. That take place, which moves may become from the other people that take place, where happens? तो इसके आगे अपका answer का ना नाम ने सकते हैं. Logically, इसके आगे place का नाम नहीं कि वह कहां पर होते हैं. को बन सकता है को तेख प्लेशी है यहां पर क्लियर ली दिया गया है यहां पर क्लियर नाफ इस्पिसीश के अंदर इस्पिसीश का जो combination होता है उसमें कुछ over time कुछ changes होते हैं यह darwin की थियोरी आपने पड़ी होगी biology में उससे रिलेटर यह question है और इन species से मिलकर बनता है ecological community तो यह दौनों sentences logically connected हैं और context भी इनका सही बन रहा है क्योंकि इसमें हम ecological community की बात कर रहे हैं और उसके ecological community के अंदर जो species होती हैं इसमें का composition के इस तरीके से change होता है उसकी हम बात कर रहे हैं यहां पर ठीक है तो इसका combination बन रहा है now let us see the second question in the case of primary succession where the house नहीं इससे नहीं बन रहा in other cases a pre-existing group of species is replaced by a new group of species यह यह बास सही है कि pre-existing group of species जो है वो दूसरे group of species से replace हो जाती है in other cases a pre-existing group of species is replaced by a new group of species इसके बाद अगर इसको जोडते हैं तो where the house and array of species इस sentence को इस sentence से logically आप नहीं जोड सकते क्योंकि यह दे जो आ रहा है इस दे को आप species के लिए यूज कर रहा है जो कि गलत है species के लिए हम दे का यूज कैसे कर सकते हैं where the house house का मतलब रखना where the house and array of species जहां पर वो species को रखते हैं नहीं इनका logical order नहीं बन रहा है ठीक है और second का भी इससे नहीं बन रहा है in the case of primary succession that ecological community move from possessing very little species diversity नहीं इसका भी नहीं बन रहा है इसमें भी आपका answer third ही होगा A और F ठीक है over time there are changes that that take place take place मतलब कहां पर in the composition of species that constitute an ecological community A और F इसमें आपका सही answer है बाकी उनका combination नहीं बन रहा है अब हम देखते हैं question number third the increase in MSP for ruby crops comes अब देखिए the increase in MSP MSP क्या होता है minimum selling price यह crops में होती है यह अपने agriculture पढ़ा हो तो वहां पर ruby crops और सभी तरह की crops होती है ठीक है रभी crops इनका government जो है वो एक MSP decide करती है minimum selling price ठीक है जो किसानों को मिलता है तो the increase मतलब उसमें जो बढ़त है the increase in MSP for ruby crops comes अब यहां पर लिखा है कि जो increase आया है जो बढ़त सरकार ने की है MSP में रभी crops के लिए comes अब comes के आगए आप times related कोई phrase आप लगा सकते हैं comes when ठीक है अब times related जो phrase है वो इसमें दिया है just ahead of the RBI monetary policy announcement अब देखिए इसमें हम minimum selling price की बात कर रहे हैं और इसमें हम monetary policy की बात कर रहे हैं तो यह दोनों चीह connected है क्योंकि RBI जब अपनी monetary policy निकालता है तो इसमें वो सारी चीहों को decide करता है कि किस crop का MSP क्या होगा तो इसका context भी है और इसका logic भी है यह दिन दौनों sentences को आप जोड़ें तो यह sentence हो जाएगा the increase in MSP for review crops comes just ahead of the ahead मतलब पहले RBI monetary policy के announcement से पहले आया है क्या आया है कि MSP में MSP की जो प्राइस उसमें बड़त की जाएगी यह sentence ही है A और E इसमें सही है next हम देख लेते हैं there are notified crops the government set नहीं बनेगा off even नहीं बनेगा इससे इसको देखते हैं for big companies there are instances of instances मतलब होता है उधारण इस चीज के examples big companies के लिए इन चीजों के instances भी हैं इन चीजों के examples भी हैं लेकिन instances of what instances के साथ हम लगाते हैं off और off यहाँ पर लगा हुआ है there are instances of even the infrastructure getting damaged मतलब बड़ी companies के साथ इस तरह के examples रहते हैं कि उनका infrastructure जो है वो damage हो जाता है even the infrastructure getting damaged getting damaged क्या है यह passive voice है और यह actually participle है जो की infrastructure नामक noun की यहां पर इसको यह modified करा है लेकिन यह passive voice में है यह passive voice participle इसको आप मान सकते हैं ठीक है तो यह sentence structure सही है यहां पर तो DEF यहांनि इसमें आपका एक तो यह बनेगा AE ठीक है और एक बनेगा आपका यह C F for big companies there are instances of even the infrastructure getting damaged DEF तो एक तो बन रहा है आपका सी एफ और एक बन रहा है एई एई हां तो इसमें आपका अंसर होगा फोर्थ यह इसमें आपका अंसर होगा सही ठीक है फोर्थ कोश्चन देखते हैं रिसेर्च अर ओनली बिगिनिंग टू अंडरस्टेंड अपावर पावर के बाद हम आफ लगाते हैं दा पावर अफ तो हनी तो यह तो यहां से नहीं बन रहा है इसको देखते हैं As our understanding Glow will have the Potential Potential के बाद हम टू लगा देते तो यहण पर इसका combination बन रहा है ए это Sunday ंड्राइन जैसे जैसे हमारी some मज बढ़ती जाएगी we will have the potential हमारे पास शक्ति होगी किस चीज की to edit out genes that cause fatal disease उन genes को हटाने की शक्ति हमारे पास होगी जिसकी वज़े से घातक बीमारियां हमें होती है जैसे cancer TB और बड़ी-बड़ी बीमारियां tumors ठीक है तो यहां से इसका यह दोनों sentence सही है logically connected भी है और उनका बन रहा है एक तो यह हो जाएगा next हम देखते हैं the burden of gene editing pass down the family tree इसमें देखिए burden of gene editing अपने आप में एक subject है burden of gene editing जो की pass down होता है family tree में जो की उपर से नीचे तक आता है ट्रांसफर होता है gene editing ठीक है pass down का मतलब यहां पर यह पास्ट पाती से पहल है यह burden of gene editing की gene editing को modify कर रहा है pass down the family tree मतलब gene editing का जो burden होता है जो की family tree में टांसफर होता है the burden of gene editing pass down the family tree यह अपने आप में पूरा एक subject है यानि इसके बाद यहां पर आपको एक verb चाहिए क्योंकि subject के बाद verb आती है ठीक है यह अपने आप में पूरा subject है क्योंकि burden of gene editing एक नाउन है और इस नाउन को modify कर रहा है यह adjective लेकिन यह पूरा अपने आप में एक noun ही है और इसका जो main subject है वो है burden of gene editing the burden of gene editing that is passed down the family tree इसके बाद verb लगा सकते हैं वर्ब लगी है इसमें cannot be born by science alone मतलब gene editing का जो burden है वो उसको उसको सही करने का या उसको उसको manage करने का जिम्मेदारी के बल साइंस की नहीं है the burden of gene editing passed down the family tree cannot be born by science alone उसमें technology और डूसरे elements भी होने चाहिए तो यह CD भी यहां पर सही है यानि A यानि BE और CD ठीक है तो BE और CD यहां पर दो combination बन रहा है दो combination किसमें दिये हैं दो combination इसमें इसमें दिये हैं कि यह आपका answer होगा यहां पर second इसमें आपका answer होगा ठीक है इस तरह के questions को करने के लिए reading आपकी काफी अच्छी होनी चाहिए इसमें words जो आते हैं वो थोड़े से अच्छी लेवल के आते हैं और हिंदू की अधिया आप reading करते हैं economic time की reading करते हैं और analyze करते हुए आप पढ aviation क्या अब aviation एक जेक्टेव है इसके आगे नाउन चाहिए आपको aviation industry हो सकता है aviation market हो सकता है इसमें मार्केट इसमें दिया है aviation market globally a year sooner मतलब एक साल के अंदर इंडिया third largest aviation market बन सकती है यहां से इसका combination प्रकुल सही बन रहा है यह नेक्स देखते हैं the big contribution in big contribution in in मतलब कहां पर यहां पर उसका नाम आना चाहिए the big contribution in तो यहां पर तो एज है यहां पर restrictive protectionist मेजर है in restrictive protectionist मेजर है यहां पर इसको जोड़ते हैं तो यह incomplete sentence होगा the biggest contribution in restrictive protectionist measures is यहां से यह sentence complete नहीं हो रहा है यहां से देखते हैं firstly we are seeing a we are seeing a firstly we are seeing a restrictive protectionist measures यहां पर जब an लगा हुआ है तो यहां पर फिर measures के साथ यह नहीं जोड़ सकता और यह जोड़ता भी है यह sentence तो यह incomplete है firstly we are seeing a restrictive protectionist measures यह incomplete होगा sentence यहां पर इसमें केवल एक ही combination बन रहा है सही इंडिया बिल भी थार्ड लार्जेस्ट डेविशन मार्केट ग्लोबली और यह सूनर मतलब जल्दी ही इंडिया था लार्जेस्ट डेविशन मार्केट बन जाएगा तो इसमें एडी ही आपका सही आंसर होगा बाकी to be combination इसमें सही नहीं बन रहे हैं तो यह कॉलम बेस्ट कोश्चुंस इसका मैंने idea दिया है इस तरह के क्योंस की आप जाद़ स्यदा प्रैक्टिस करें क्योंकि ये current trend के questions है और बैंक और बैंक पर दोनों ही एक्जाम में स्ब्स्टरार के questions पी और मेर्श exams में इस समय पूछे जा रहे हैं तो इस तरह के questions की आप ज्यादशादा प्रैक्टिस करें उससे आप इस तरह के questions को master कर सकते हैं और इस तरह के questions को करने के लिए reading बहुत ज़रूरी है regular basis पर reading यदिया आप करते हैं तो इस तरह के questions को आप logically connect करके accuracy के साथ आप कर सकते हैं ठीक है तो इस video class में मैंने 5 questions explain किये हैं और आपको एक idea दिया है कि कैसे इन questions को करना होता है कैसे यह आते हैं और किस तरीके से आप accuracy के साथ इन questions को कर सकते हैं कोई भी feedback आप देना चाहते हैं तो इन numbers पर आप दे सकते हैं इस email ID पर आप दे सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से बिलूँगा next video class में thank you